सलाह हारे हुए का तजुर्बा जीते हुए का, सलाह हारे हुए का तजुर्बा जीते हुए का, और दिमाग खुद का व्यक्ति को जीवन में कभी हारने नहीं देता, व्यक्ति को जीवन में कभी हारने नहीं देता। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके डिजिटल प्लेटफॉर्म Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी की CGSI mains की तैयारी काफ़ी अच्छी खासी चल रही होगी, पूरे जोशो खरोश में चल रही होगी। आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग CGSI mains के एग्जाम से रिलेटेड कुछ संभावित इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की चर्चा करेंगे और ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट होगा जिससे आपके CGSI mains में क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, इसके नहीं रहने की संभावना ही नहीं है। ठीक है, तो चलिए इसकी तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने के पहले छोटा सा इन्फॉर्मेशन हम आपको देते चलें। CGSI mains का ऑफलाइन बैच हमारे चार सेंटर्स पे आ रहा है। कहाँ कहाँ? बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव में। ठीक है, जिसकी टाइमिंग होगी सुबह सात से साढ़े नौ और शाम में टाइमिंग होगी शाम के छः से साढ़े आठ। ठीक है, कब से ये स्टार्ट हो रहा है? तो थर्टीन ऑफ मार्च से स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, जिसमें एसआई मेंस और ADEO इन दोनों प्रकार के बैचेस आपको देखने को मिलेंगे। बात करते हैं आगे बढ़ने से पहले अपने कॉन्सेप्ट की तरफ। कॉन्सेप्ट की तरफ आगे बढ़ने से पहले आइए हम लोग एक नज़र अपने सिलेबस पर डालते हैं। तो हम लोगों का CGSI mains का जो सिलेबस है वो ये रहा आपके सामने। इंग्लिश के सिलेबस की हम बात करें, ठीक है, तो बात करते हैं कि इंग्लिश का सिलेबस हमारा क्या क्या है। तो इंग्लिश में हम लोगों को सबसे पहले पढ़ना है noun, pronoun, adjective, adverb, preposition, conjunction, उसके बाद टेंस, फिर सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट। ठीक है, उसके बाद फिर हम लोगों को पढ़ना है आर्टिकल। बात करते हैं इनके अलावा और क्या क्या चीज़ें हम लोगों को पढ़नी है। तो इनके अलावा हम लोगों को पढ़ना है मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब, जिसको हम लोग प्यार से मॉडल्स भी कहते हैं। इसके अलावा हम लोग को वॉइस पढ़ना है, नरेशन पढ़ना है और फिर हम लोगों को पढ़ना है आइडेंटिफाइंग पार्ट्स ऑफ स्पीच। इनके अलावा हम लोगों को वोकैब में synonyms, antonyms, one word substitution, idioms and phrases और मिसस्पेल्ड, ये सभी चीज़ें पढ़नी है। इनके अलावा और देखते हैं क्या क्या हम लोगों को पढ़ना है। इनके अलावा वोकैब के सेक्शन में आपको एक और चीज़ पढ़ना है, होमोनिम्स या होमोफोन्स। इसके अलावा आपके एग्जाम में और क्या क्या पूछे जाएंगे, तो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे sentence correction, spotting errors, fillers, ठीक है, और फिर कंफ्यूजिंग वर्ड्स आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ओमिशन ऑफ आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, ऐसे राइटिंग फॉर्मेट और लेटर राइटिंग फॉर्मेट से ऑब्जेक्टिव पैटर्न के क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं और साथ ही साथ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के कुछ इजी पैटर्न के पैसेज आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो ये था हम लोगों का एक्सपेक्टेड CGSI mains से संबंधित इंग्लिश का सिलेबस। ठीक है, इससे बाहर आपके एसआई एग्जाम में कुछ भी आने वाला नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अब हम लोग आते हैं अपने एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की तरफ, जिससे आपके एसआई मेंस में क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। तो क्या है ये कॉन्सेप्ट, आइए इसको सीखना समझना शुरू करते हैं। और ये जो कॉन्सेप्ट है ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसे हम सभी लोग बार बार गलतियां करते हैं, जिसमें हम सभी लोग बार बार गलतियां करते ही करते हैं। क्या है ये कॉन्सेप्ट, आइए सीखते हैं। देखिए, आपको दिखाई देगा यहाँ पे कोई नाउन लिखा होगा। क्या लिखा होगा आपको? यहाँ पे कोई भी नाउन लिखा हुआ दिखाई देगा और इस नाउन के ठीक पहले यहाँ पे आपको कोई ना कोई वर्ड लिखा हुआ दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा?
नाउन के पहले कोई ना कोई वर्ड लिखा हुआ दिखाई देगा। लेकिन ये जो वर्ड होगा दोस्तों, इसको ठीक से समझने का प्रयास कीजिएगा। ये जो वर्ड होगा ये यहाँ पे काम कर रहा होगा मेजरमेंट यूनिट का। किसका काम कर रहा होगा? तो ये यहाँ पे काम कर रहा होगा मेजरमेंट यूनिट का। किसका? मेजरमेंट यूनिट का। अर्थात इस नाउन को मेजर करने का ये काम कर रहा होगा, मापने का ये काम कर रहा होगा। और इसके पहले आप देखेंगे यहाँ पे कोई भी नंबर या डिजिट आपको दिखाई दे सकता है, कोई भी नंबर या डिजिट, इन दोनों में से कोई ना कोई एक चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये एक बार भी हो सकता है और ये दो बार भी आपको देखने को मिल सकता है। अर्थात ये जो नंबर और डिजिट है ये दो बार भी आपके क्वेश्चन में देखने को मिल सकता है, एक बार भी आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है। हाँ, अब आपके मन में एक डाउट क्रिएट होगा, सर आपने यहाँ पे दो बार नंबर या डिजिट लिखा है, तो क्या ये दोनों नंबर या डिजिट सेम हो सकता है? क्या ये दोनों अलग-अलग हो सकता है? ये दोनों सेम भी हो सकता है, ये दोनों अलग-अलग भी हो सकता है। जैसे हम यहाँ पे कह दें, हम यहाँ पे लिख दें 25, तो ये क्या हो गया? नंबर हो गया, ठीक है। लेकिन मान लीजिए हम यहाँ पे लिख दिए 9, तो ये क्या हो गया? डिजिट हो गया, ठीक है। बात को ठीक से समझिएगा, 25, यहाँ पे हम लिख दिए 100, तो ये क्या हो गया? ये फिर से हो गया नंबर। मान लीजिए यहाँ भी हमने लिखा है 100, ठीक है, तो ये क्या हो गया? ये नंबर हो गया। तो नंबर या डिजिट में से कोई ना कोई एक यहाँ पे इन दोनों में से आपको देखने को मिलेगा। ये दो बार भी आ सकते हैं, ये दोनों सेम भी हो सकते हैं, ये दोनों अलग-अलग भी हो सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे लिख सकते हैं हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ नोट, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, ये जो वर्ड होगा, ये नाउन के पहले ये जो वर्ड होगा जो कि यहाँ पे काम कर रहा होता है मेजरमेंट यूनिट का, अर्थात इस नाउन को इसमें मेजर किया जाता है, ठीक है। इसको फिर से समझिए, यहाँ पे कोई भी नाउन हो और नाउन के पहले यहाँ पे कोई भी आपको मेजरमेंट यूनिट का काम करने वाला वर्ड दिखाई दे, यहाँ पे जो वर्ड लिखा हुआ दिखाई देगा, यहाँ पे लिखा हुआ जो वर्ड होगा ये आमतौर पे यूज किया जाने वाला कोई भी मेजरमेंट यूनिट हो सकता है और मेजरमेंट यूनिट नहीं भी हो सकता है। इन दोनों तरीके की बातों की चर्चा यहाँ पे और इस टाइप के क्वेश्चन में आपको देखने को मिलती है, बार-बार मिलती है और हम लोग इसमें बार-बार गलतियाँ करते ही करते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं सबसे पहले, जैसे मान लीजिए कोई छोटा सा बच्चा हो, ठीक है, प्री नर्सरी में पढ़ता हो, तो मान लीजिए उसे उसकी उम्र कोई पूछे बेटा तुम्हारी उम्र कितनी है, तो वो बच्चा कह सकता है I am I am three years old, कह सकता है ऐसा, I am three years old. और देखिए बच्चों को अक्सर सिखाया भी यही जाता है, ठीक है। अब ये देखिए ये ओल्ड क्या कर रहा है, उसका एज बता रहा है, अर्थात ये जो ओल्ड है ये यहाँ पे किसका काम कर रहा है, ये काम कर रहा है यहाँ पे नाउन का, ठीक है। और ये देखिए ईयर्स, ईयर्स क्या है भाई, तो परंपरागत तौर पे यूज किया जाने वाला मेजरमेंट यूनिट है। किसी चीज़ को या किसी चीज़ की उम्र को हम लोग ईयर में मापते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट का काम करने वाला वर्ड है, ठीक है। तो ये यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट का काम कर रहा है। और ये थ्री क्या है भाई, तो ये नंबर या डिजिट है, फिलहाल ये यहाँ पे काम कर रहा है डिजिट का, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए डिजिट सिर्फ और सिर्फ एक ही बार हम लोगों को देखने को मिल रहा है। नंबर या डिजिट का प्रयोग इस क्वेश्चन में यहाँ पे दो बार आपको देखने को नहीं मिल रहा है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, तो हमने आपको क्या बताया कि ये नाउन हो गया, नाउन के पहले यहाँ ये जो वर्ड यूज किया गया है जो मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा है, तो ये हमेशा और हमेशा आपको ध्यान रखना होगा कि ये वर्ड जो मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा होगा ये कभी भी प्लूरल नहीं लिखा जा सकता है, ये हमेशा और हमेशा लिखा जाएगा सिंगुलर। कैसा लिखा जाएगा? इसको हमेशा और हमेशा कैसा रहना होगा? इसको हमेशा और हमेशा रहना होगा सिंगुलर, ये कभी भी प्लूरल हो ये संभव नहीं है। अब जरा ध्यान दीजिए, इस प्रकार के क्वेश्चन में या इस प्रकार की बातों को व्यक्त करने के लिए हम लोग अक्सर इस प्रकार के वर्ड का, इस प्रकार के सेंटेंसेस का ही यूज़ करते हैं, ठीक है। अक्सर हम लोग यही बोला करते हैं, I am three years old, he is three years old, she is three years old, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब जरा आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे ये जो ईयर में एस लगा हुआ है, क्या ये सही है? क्या ये सही है? जी नहीं, बिल्कुल गलत है। अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, अब आपको यहाँ पे करेक्शन करने की ज़रूरत है। क्या करेक्शन संभावित है भाई? तो करेक्शन ये करना होगा कि हम लोगों को यहाँ ये जो ईयर में एस ई एस लगा हुआ है, इस एस ई एस को यहाँ से क्या करना होगा, मिटाना होगा, रिमूव करना होगा। अब जैसे ईयर में से आप एस हटा दिए, ये कैसा बन गया, सिंगुलर। और अब ये क्या हो गया, अब ये बिल्कुल करेक्ट हो गया। अब ये क्या हो गया, बिल्कुल करेक्ट हो गया, ठीक है। इसी प्रकार का एक और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे जैसे two two five men, two five men committee, two five men committee. जरा ध्यान दीजिएगा, इस क्वेश्चन में आपको यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, ये कमेटी क्या है, तो सबसे पहले कमेटी हो गया आपका नाउन, क्या हो गया, कमेटी हो गया आपका नाउन, ठीक है। अब यहाँ पे ये देखिए, मेन का मतलब क्या होता है, आदमी, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। ये परंपरागत तौर पे यूज किया जाने वाला कोई भी मेजरमेंट यूनिट तो नहीं है, लेकिन फिर भी इस कमेटी को मेजर किस में किया जा रहा है, इसमें मेजर किया जा रहा है। और ये फाइव क्या हो गया, ये हो गया यहाँ पे डिजिट, क्या हो गया, ये हो गया यहाँ पे डिजिट, ये टू क्या हो गया, ये भी हो गया यहाँ पे डिजिट। अब ये देखिए, ये दोनों नंबर और डिजिट जो आए हैं ये दोनों बिल्कुल अलग अलग हैं, ये दोनों सेम भी हो सकते हैं। ऐसे जो पांच लोगों की कमेटी है, ये देखिए फाइव मेन कमेटी अर्थात पांच लोगों की जो कमेटी है, इस कमेटी की संख्या यहाँ पे बताई जा रही है, कितनी संख्या है, तो इस कमेटी की संख्या है दो। कितनी है संख्या इसकी, इसकी संख्या है दो, ठीक है। अब ये दो के जगह पांच भी हो सकते हैं, इसे पांच लोगों की पांच कमेटियां भी तो हो सकती हैं, ठीक है। लेकिन अब इसमें हम लोगों को यहाँ क्या करना होगा, तो अब हम लोगों को यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यही ध्यान देना है। क्या ध्यान ध्यान देना है भाई, तो हम लोगों को यहाँ पे ध्यान देना है कि ये जो वर्ड है हमारा, ये जो वर्ड है, ये जो मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा है, ये वर्ड हमेशा और हमेशा कैसा लिखा जाना चाहिए, ये हमेशा लिखा जाना चाहिए सिंगुलर। और अभी ये कैसा दिखाई दे रहा है, अभी ये दिखाई दे रहा है प्लूरल।
तो इसका सिंगुलर क्या होता है? इसका सिंगुलर होता है मैन। क्या होता है? इसका सिंगुलर होता है मैन। तो हम लोग क्या करेंगे, इस मैन के स्थान पे हमें लिखना होगा मैन। क्या लिखना होगा? मैन। अब हमारा करेक्ट आंसर क्या बना? हमारा करेक्ट आंसर बना टू फाइव मैन कमेटी। क्या बना? टू फाइव मैन कमेटी, अर्थात पांच लोगों की कितनी कमेटियां हैं? दो कमेटियां। बात समझ में आई? ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए, तो ये कितनी कमेटी हो गई? ये कमेटी है दो। अब इसलिए चूंकि ये क्या करता है, ये जो सबसे पहले नंबर या डिजिट आता है, ये क्या करता है, इस कमेटी की संख्या को बता रहा है। तो कमेटी में एक और काम करेंगे हम लोग, कमेटी में लगा देंगे एस। क्या लगा देंगे? कमेटी में लगा देंगे एस। ठीक है, अब आपके एग्जाम में जो एरर पूछा जाता है वो यहाँ पे नहीं पूछा जाता है। आपके एग्जाम में यहाँ पे एरर नहीं पूछा जाता, आपके एग्जाम में इस वाले पार्ट में ही एरर पूछा जाता है, इस वाले पार्ट में ही एरर बार बार पूछा जाता है और आपके CGSI mains में भी इससे क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। तो आइए अब इस कॉन्सेप्ट को यदि हम लोगों ने सीख लिया है तो इस कॉन्सेप्ट पर आधारित कुछ प्रश्नों को हम लोग बनाएं ताकि इस कॉन्सेप्ट को हम लोग चाहकर भी भूलने ना पाएं। ठीक है, आइए शुरुआत करते हैं कुछ क्वेश्चन की। अब यहाँ पे आप जो क्वेश्चन देख पा रहे हैं, अब इसमें से हर एक क्वेश्चन को हम लोग वन बाय वन यहाँ पे बनाने का प्रयास करेंगे विथ कॉन्सेप्ट। कैसे? तो यहाँ देखते हैं पहले क्वेश्चन में they have a five year plan. अब ये देखिए, ये प्लान क्या है भाई? प्लान हो गया हमारा नाउन। ये किसका काम कर रहा है? ये काम कर रहा है हमारा नाउन का। किसका काम कर रहा है? ये यहाँ पे काम कर रहा है नाउन का। ठीक है, तो ये यहाँ पे काम कर रहा है नाउन का। हमारा किसका काम कर रहा है? ये काम कर रहा है नाउन का। अब इस नाउन को किसमें मेजर किया जा रहा है? इसमें। तो ये मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा है। ठीक है, ये फाइव क्या हो गया भाई? तो ये डिजिट हो गया। ये एक क्या हो गया? संख्या बता रहा है एक। ठीक है, तो अब देखिए ये दोनों नंबर या डिजिट का काम कर दिए, ये यहाँ पे नाउन का काम कर दिया, ये यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट का काम कर रहा है। तो चूंकि ये जो ईयर्स वर्ड है ये मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा है, तो मेजरमेंट यूनिट को कैसा रखना था? हमेशा और हमेशा रखना है सिंगुलर। कैसा रखना है? हमेशा रखेंगे सिंगुलर। इसलिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो ईयर में एस लगा हुआ है, इस ईयर में जो एस लगा है इसको क्या करेंगे? रिमूव कर देंगे। और ईयर से जैसे ही आप एस को हटा देंगे ये बन जाएगा सिंगुलर, और जैसे ही सिंगुलर बन जाएगा अब ये प्रश्न हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। Give me a five rupees note. ये देखिए नोट क्या है, तो नोट हो गया आपका नाउन। नोट क्या होता है? नाउन होता है। ठीक है, अब नोट को किससे मेजर कर रहे हैं? रुपीज में। और रुपीज के पहले देखिए ये क्या है? फाइव नंबर या डिजिट। ये एक क्या है? ये भी संख्या का बोध करा रहा है, अर्थात ये भी क्या है? नंबर या डिजिट का काम कर रहा है। ठीक है, चलिए तो अब ये जो मेजरमेंट यूनिट है क्या है यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट? यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा है रुपीज। कौन सा वर्ड? रुपीज। ठीक है दोस्तों, तो रुपीज में यहाँ जो एस लगा इस एस को क्या करेंगे? हटा देंगे, अर्थात इस एस को यहाँ से रिमूव कर देंगे, मिटा देंगे, काट देंगे, पीट देंगे, ये सेंटेंस हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या बना? Give me a five rupee note. ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। A five main committee was formed. अब फिर से देखिए ये कमेटी हो गया, ये वही बात है जो थोड़ी देर पहले आपको बता रहे थे।
कमिटी किसका काम कर रहा है, ये काम कर रहा है यहाँ पे नाउन का, और इसको किससे मेजर किया जा रहा है, मेन में, ठीक है। तो अब ये मेन के स्थान पे हम लोगों को क्या लिखना होगा, मेन के स्थान पे हम लोगों को लिखना होगा मैन। क्या लिखना होगा यहाँ पे, मेन के स्थान पे लिखना होगा मैन, M A N man लिखना होगा। और जैसे ही यहाँ पे मेन के स्थान पे मैन लिख देंगे, ये जो मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले करने वाला वर्ड है इस क्वेश्चन में, ये जो मेन है जो मेजरमेंट यूनिट का रोल यहाँ पे प्ले कर रहा है, ये प्लूरल से हो जाएगा सिंगुलर, और जैसे ही ये प्लूरल से सिंगुलर हो जाएगा, अब हमारा सेंटेंस कैसा हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, राइट। चलते हैं आगे दोस्तों, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। She has twenty rupees note. फिर से देखिए ये नोट किसका काम कर रहा है, नाउन का काम कर रहा है। नोट को किससे मेजर किया जा रहा है, रुपीज में मेजर किया जा रहा है, ठीक है। और इसके पहले ये देखिए ट्वेंटी, ट्वेंटी क्या है भाई, नंबर हो गया, संख्या हो गया, ठीक है। अब ये देखिए नंबर या डिजिट ये जो है ये यहाँ पे इस क्वेश्चन में सिर्फ एक बार प्रयोग किया गया, ठीक है। यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा है रुपीज वर्ड। कौन सा वर्ड, रुपीज वर्ड। अब ये रुपीज कैसा है, ये रुपीज आपको दिखाई दे रहा है प्लूरल फॉर्म में। इसको ठीक करने के लिए क्या करेंगे, इसको रुपीज को करना होगा रूपी, अर्थात इस रुपीज में जो एस एस लगा इसको हमें यहाँ से रिमूव करना होगा। तो क्या करेंगे, इस एस को यहाँ से हम लोग रिमूव कर देंगे, ये सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा, राइट। चलते अगले क्वेश्चन में। Hari lost a hundred rupees note. फिर से देखिए ये नोट क्या है, तो नोट हो गया हमारा नाउन, और ये रुपीज क्या है, मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा है। ये हंड्रेड क्या है, ये नंबर का काम कर रहा है। ये ए क्या कर रहा है, ये भी संख्या बता रहा है, अर्थात ये भी नंबर का काम कर रहा है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में दो दो नंबर या डिजिट आ गए, दोनों अलग अलग है। और ये क्या कर रहा है, ये यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा है। तो हमने क्या बताया, किसी नाउन के ठीक पहले यदि कोई ऐसा वर्ड आए जो वहाँ पे मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा हो, तो जो वर्ड मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा होगा उसे हमेशा और हमेशा लिखेंगे सिंगुलर फॉर्म में। कौन से फॉर्म में लिखेंगे, हमेशा लिखेंगे हम लोग सिंगुलर फॉर्म में, ठीक है। तो यहाँ पे फिर से क्या करेंगे, इस रुपीज़ का एस जो है इसे हम लोग यहाँ से हटा देंगे, रिमूव कर देंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। My elder brother is six years old. अब ये देखिए फिर से ये ओल्ड क्या कर रहा है, ये एज बताने का काम कर रहा है, तो ये हो गया नाउन, ठीक है। और इस एज को किस में काउंट किया जा रहा है, ईयर्स में, तो ये यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा है। इसके पहले ये सिक्स क्या कर रहा है भाई, ये डिजिट संख्या का काम कर रहा है, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये जो मेजरमेंट यूनिट है ईयर्स, इसमें से इस एस को हम लोग यहाँ से रिमूव कर देंगे, हटा देंगे, मिटा देंगे, ये सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, five years old girl is missing, ठीक है, लड़की का यहाँ पे उम्र बताया जा रहा है, ठीक है। अब ये देखिए फिर से ये एक नाउन आ गया, नाउन के पहले ये फिर से क्या है आपका मेजरमेंट यूनिट है, तो क्या करेंगे यहाँ से फिर से इस एस को हम लोग रिमूव कर देंगे। जैसे ही ईयर में जो एस लगा है इस एस को जैसे ही हम रिमूव कर देंगे, हटा देंगे, मिटा देंगे, सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलते हैं कुछ और बड़े प्रश्नों की तरफ। ऐसे प्रश्न जो थोड़े से आकार में बड़े हैं, जो आपको थोड़ा सा नर्वस कर सकते हैं, क्योंकि आमतौर पे हम सभी विद्यार्थियों के साथ यही होता है। जैसे ही हम लोगों को कोई बड़ा सा प्रश्न दिखाई देता है, चाहे वो इंग्लिश का हो, मैथ का हो, रीजनिंग का हो, ठीक है, किसी भी सब्जेक्ट का हो, जैसे ही प्रश्न की जो लंबाई है, जो चौड़ाई है, वो थोड़ी सी लंबी हो जाती है, हम लोग नर्वस होना शुरू हो जाते हैं। हालांकि इसमें आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। देखिए ध्यान दीजिएगा, आप चाहे मैथ का प्रश्न सॉल्व कर रहे हो या रीजनिंग का या इंग्लिश का या किसी भी सब्जेक्ट का, प्रश्न का जो लंबाई है वो जितना बड़ा होता चला जाएगा वो क्वेश्चन उतना ही ईजी होता चला जाता है। ठीक है, अब आ जाइए यहाँ देखिएगा। अब ये देखिए यहाँ से यहाँ पे जो क्वेश्चन है ये अपने इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको दिखाई दे रहा है, इनकी साइज यहाँ पे बढ़ती हुई आपको नजर आ रही है, लेकिन कॉन्सेप्ट तो वही रहेगा। अब आ जाइए देखते हैं, I have two five years old child. ठीक है, अब ये देखिए ओल्ड चाइल्ड, ये सब क्या है, नाउन है। अब ये देखिए ये जो यहाँ पे ईयर्स है ये किसका काम कर रहा है, ये काम कर रहा है मेजरमेंट यूनिट का। किसका काम कर रहा है, मेजरमेंट यूनिट का रोल ये प्ले कर रहा है। अब चूंकि ये मेजरमेंट यूनिट का काम कर रहा है तो क्या करेंगे, इसमें ए सी एस हम नहीं लगाएंगे, क्योंकि इसमें ए सी एस नहीं लगा होना चाहिए। मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले करने वाला वर्ड हमेशा और हमेशा होना चाहिए सिंगुलर। कैसा होना चाहिए, हमेशा और हमेशा होना चाहिए सिंगुलर। ठीक है, यदि ये प्लूरल हो जाएगा तो यहाँ पे ग्रामर की गलती होती है, और यदि ये सिंगुलर हो तो ग्रामर यहाँ पे करेक्ट माना जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। This ten rupees note appears new, ये जो दस रुपया का नोट है ये दिखने में नया लग रहा है। ठीक है, अब आ जाइए, ये नोट है, नोट क्या हो गया, नाउन हो गया। फिर से इसको किससे मेजर कर रहे हैं, रुपीज़ में। तो क्या करेंगे, रुपीज़ में जो यहाँ पे एस लगा हुआ है इसको क्या करेंगे, हटा देंगे। टेन रुपीज़ नोट की जगह हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे टेन रूपी नोट लिखेंगे। बात समझ में आ रही है बच्चों? चलिए आगे बढ़ते हैं। थ्री सेंचुरीज ओल्ड मोन्यूमेंट, अब ये मोन्यूमेंट जो है, बिल्डिंग जो है, ठीक है, ये क्या है, नाउन है। ठीक है, अब इसकी उम्र यहाँ पे बताई जा रही है। ये देखिए सेंचुरीज, तीन सदियों पुराना, तीन सेंचुरी पुराना। तो सेंचुरी यहाँ पे किसका काम कर रहा है, ये काम कर रहा है यहाँ पे मेजरमेंट यूनिट का। किसका काम कर रहा है, ये काम कर रहा है मेजरमेंट यूनिट का। और जो मेजरमेंट यूनिट होता है वो हमेशा और हमेशा कैसा होना चाहिए, हमेशा और हमेशा होना चाहिए सिंगुलर। कैसा होना चाहिए, बिल्कुल सिंगुलर होना चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो सेंचुरीज में आई ई एस लगा हुआ है इसको हटा देंगे और आई ई एस के बदले क्या लगा देंगे, वाई लगा देंगे। क्यों लगा देंगे दोस्तों, आपने पढ़ा होगा कि यदि किसी नाउन के लास्ट में वाई लगा हो, क्या लगा हो, यदि किसी नाउन के लास्ट में वाई लगा हो और उस वाई के पहले कोई कॉन्सोनेंट लेटर लिखा हुआ हो, क्या लिखा हो, फिर से इसको ठीक से समझ लीजिए। यदि किसी भी नाउन के लास्ट में वाई लगा हो और वाई के पहले यहाँ जो लेटर लिखा हुआ हो वो कोई कॉन्सोनेंट लेटर हो, क्या हो, कोई कॉन्सोनेंट लेटर हो, तो इसका सिंगुलर से प्लूरल बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस वाई को हटाते हैं, इसको रिमूव कर देते हैं और वाई को बदल देते हैं आई में, लगाते हैं ई एस, अर्थात तो वाई को हटा के इसके लास्ट में हम लोग क्या लगाते हैं, वाई को हटा देते हैं और वाई के स्थान पे हम लोग लिखते हैं आई ई एस। और जैसे ही यहाँ पे वाई के स्थान पे आई ई एस लिख दिया जाता है, यही वर्ड हो जाता है सिंगुलर से प्लूरल। कैसा हो जाता है, सिंगुलर से, अब यही वर्ड बन जाता है प्लूरल। तो ऐसा ही कुछ यहाँ पे लिखा हुआ था, ये देखिए सेंचुरी हम लोग इसी तरीके से लिखते हैं।
ठीक है। अब ये लास्ट में क्या है, वाई है, वाई के पहले ये जो आर है क्या है, ये कॉन्सोनेंट लेटर है, ठीक है। तो इसका यदि प्लूरल बनाना हो तो हम लोग क्या लिखेंगे, इसका प्लूरल बनाना हो तो हम लोग लिखेंगे ऐसे सेंचुरीज। अब ये देखिए, अब इसका यदि सेंचुरीज का हमें सिंगुलर बनाना हो तो क्या लिखेंगे, सेंचुरीज का बना देंगे सेंचुरी। तो यही काम हमने यहाँ पे किया है। तो थ्री सेंचुरीज के जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, इसके स्थान पे हम लोग लिखेंगे थ्री सेंचुरी। क्या लिखेंगे, थ्री सेंचुरी, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन में, द आरबीआई। देखिए ये आरबीआई क्या है भाई, आरबीआई हमारा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है। तो किसी भी बड़े ऑर्गेनाइजेशन के नाम के पहले हम लोग लगाते हैं आर्टिकल द, आप इसको याद रखिएगा, इससे भी आपके सीजीएसआई मेंस में क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के नाम के पहले हम लोग क्या करते हैं, आर्टिकल द का प्रयोग करते हैं। कौन से आर्टिकल का, आर्टिकल ए एन का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना है आपको किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के नाम के पहले, बल्कि ऑर्गेनाइजेशन के नाम के पहले किसका यूज़ करना है, आर्टिकल द का यूज़ करना है। किसका, आर्टिकल द का यूज़ करना है, ठीक है। चलिए इसी तरीके से हम लोग यूज़ करते हैं the UNESCO, the W H O वगैरह वगैरह, ठीक है। चलिए तो the RBI has issued new twenty rupees note. फिर से ये देखिए नोट क्या हो गया, नाउन हो गया, और इस नाउन को किसमें मेजर किया जा रहा है, रुपीज़ में। फिर से क्या करेंगे बच्चों, यहाँ ये जो एस लगा है इस इसको हम यहाँ पे रिमूव कर देंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। The minimum age for this job is 18 years old. क्या है भाई, 18 ईयर्स ओल्ड। अब ये ओल्ड क्या हो गया, नाउन हो गया, और इस नाउन को किससे मेजर कर रहे हैं, ईयर्स में। तो फिर से क्या करेंगे, ईयर्स का एस हम लोग यहाँ से रिमूव कर देंगे, और जैसे ही इसका एस हम लोग रिमूव कर देंगे, अब ये सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इसका जरा हिंदी मीनिंग भी जान लें हम लोग। The minimum age for this job, इस जॉब के लिए, इस नौकरी के लिए जो मिनिमम एज चाहिए, जो न्यूनतम एज चाहिए वो कितनी है, वो है 18 साल, ठीक है। कि आपको 18 साल पुराना होना चाहिए, आपका उम्र 18 साल होना चाहिए, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन में। एटलीस्ट सिक्स ईयर्स चाइल्ड। अब ये देखिए चाइल्ड, चाइल्ड क्या है भाई, नाउन है, और इस नाउन को किससे मेजर करें, ईयर्स में, ठीक है। ईयर्स के पहले ये क्या लगा है, सिक्स क्या है भाई, तो नंबर या डिजिट है, ठीक है। अब क्या करेंगे, ईयर्स यहाँ पे काम कर रहा है मेजरमेंट यूनिट का, तो ईयर में जो इस वर्ड का प्रयोग किया गया, इस लेटर का जो यूज किया गया है, ईयर्स में जो एस लेटर का यूज किया गया, इस एस को हम लोग क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे, ठीक है। और जैसे ही इसका एस हम लोग यहाँ से रिमूव कर देंगे, यही बन जाएगा प्लूरल से सिंगुलर। क्यों हमें ऐसा क्यों करना पड़ रहा है, क्योंकि किसी भी नाउन के पहले यदि कोई भी ऐसा वर्ड आए जो उस नाउन के मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले कर रहा होगा, जो उस नाउन को मेजर करने का रोल प्ले कर रहा होगा, तो उस वर्ड को, उस मेजरमेंट यूनिट का रोल प्ले करने वाले वर्ड को हम लोग हमेशा और हमेशा कैसा रखेंगे, सिंगुलर रखेंगे। इसलिए हम लोग यहाँ पे इसका यूज़ नहीं करते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अ थाउजेंड रुपीज़ साड़ी। अब ये साड़ी क्या है भाई, ये जो साड़ी है जो हमारे आपके घर में मम्मी पहनती हैं, ठीक है, माता जी जो हैं पहनती हैं, ठीक है, तो हमारी आपकी माँ जो पहनती है वही साड़ी की बात की जा रही है, ठीक है। अभी देखिए ये साड़ी है, साड़ी क्या है भाई, तो नाउन होता है, ठीक है। अब इस नाउन को किससे मेजर किया जा रहा है, रुपीज़ में इसकी कीमत बताई जा रही है।
रुपीज़, तो फिर से यहाँ पे रुपीज़ की जगह क्या लिखना होगा हमें, हमें लिखना होगा रुपी। और इसके पहले ये देखिए थाउजेंड क्या हो गया, संख्या हो गया। ये आर्टिकल ए क्या कर रहा है, डिजिट का काम कर रहा है, ठीक है, संख्या बताने का ये भी यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोगों ने देखा कि किसी भी नाउन के पहले कोई भी मेजरमेंट यूनिट का काम करने वाला वर्ड यूज किया गया हो तो उस वर्ड को हमेशा और हमेशा हम लोग कैसा रखेंगे, सिंगुलर रखेंगे। कैसा रखेंगे, हमेशा और हमेशा ऐसे शब्दों को हम लोग रखेंगे सिंगुलर, ठीक है। तो आप आशा करते हैं कि आपको हमने इस क्लास में ये जो कॉन्सेप्ट पढ़ाया ये बेहद इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था और इससे आपके एसआई मेंस में क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। आशा करते हैं कि ये जो कॉन्सेप्ट था एकदम से क्रिस्टल क्लियर हो चुका होगा, आप सभी के दिलो दिमाग में छप गया होगा, ठीक है। और इस प्रकार के प्रश्न में आप आज के बाद कभी भी गलतियां नहीं करेंगे, ठीक है। लेकिन यदि आप चाहते हैं कि इसी तरीके के चीज़ों को और डिटेल में ऑफलाइन क्लास में आके सीखें तो आप यहाँ पे हमारे ऑफलाइन क्लास में आ सकते हैं। कहाँ पे, तो बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव में। और इसमें दो बैचेज आ रही हैं। सुबह की बैच की टाइमिंग होगी सात से साढ़े नौ, शाम के बैच की टाइमिंग होगी छः बजे से साढ़े आठ बजे। और डेट होगा इसका तेरह मार्च। कब से आ रहा है ये, होली के बाद तेरह मार्च को आ रहा है, ठीक है। इसमें सी जी एस आई मेंस का बैच तो आपको मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन यदि कोई ऐसा भी बच्चा हो जो ADEO के लिए बैच चाहता हो उनके लिए भी बैचेस अवेलेबल है, ठीक है। टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, तो आप इन चीज़ों का लाभ उठा सकते हैं। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।